नमस्कार, गुड इवनिंग। मनी गुरु में आपका स्वागत है। मैं हूं आपकी होस्ट पल्लवी। आज चर्चा करेंगे आपके निवेश पर, यानी कि सेविंग्स की हम बात करेंगे, कहां निवेश करें और अगर म्यूचुअल फंड्स के जरिए पोर्टफोलियो आप तैयार करना चाहते हैं तो हमारे एक्सपर्ट्स बताएंगे कि क्या सही रणनीति होनी चाहिए। हमारे आज के इस खास चर्चा में हमारे साथ दो खास मेहमान रहेंगे, Harshvardhan Roongta और साथ ही क्वांटम से हमारे साथ जिमी पटेल कुछ ही देर में जुड़ेंगे। हर्षवर्धन, बहुत बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में। चलिए एक नजर डालते हैं आज शो में क्या खास रहने वाला है। जैसे हमने अभी बताया, म्यूचुअल फंड्स पर आज हमारी नजर रहेगी, इसलिए इंडस्ट्री में जो कंसोलिडेशन का दौर है उस पर हम खास एक्सपर्ट्स की राय लेंगे। साथ ही अगर आप बहुत समय से निवेशित हैं तो क्या ये सही समय है अपने फंड्स को रिडीम करने का, ये भी जानेंगे हमारे आज के एक्सपर्ट से। और आपके पोर्टफोलियो को भी हम आज Mutual Fund में ट्रैक करेंगे, यानी कि ऑन the show आप देख रहे हैं मनी गुरु का Mutual Fund स्पेशल, जो आज हम कार्यक्रम में आपके सवालों को शामिल करेंगे। अगर आपको भी कोई सवाल भेजना है अपना मनी गुरु में अपना निवेश से रिलेटेड, तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी आईडी नोट करें moneyguru@zeenetwork.com, या फिर आप एसएमएस कर सकते हैं। सेव लिखिए, आगे लिखिए अपना नाम, अपना सवाल और उसे भेज दीजिए 57575 पर। शुरुआत करेंगे हर्षवर्धन से। हर्षवर्धन, जैसे कि कंसोलिडेशन का मैंने जिक्र किया, हाल फिलहाल में बहुत सारी डील्स हुई। हाल ही अगर देखें तो बिरला सन लाइफ ने भी डील करी है, एचडीएफसी ने मॉर्गन स्टैनले के साथ कुछ करार किया है और पिछले साल भी हमने देखा एलएनटी ने फिडेलिटी के एसेट्स को या एएमसी कारोबार को खरीदा है। आपकी नजर में as an expert, as a certified financial planner, आप इस ओवरऑल पिक्चर को कैसे देख रहे हैं? जो बड़ी कंपनियां मौजूद हैं, क्या वो छोटी कंपनियों को आगे आने वाले समय में आपको लगता है कि छोटी कंपनियों के लिए कितना स्पेस है Mutual Fund इंडस्ट्री के अंदर?
वेल पल्लवी, ये जो कंसोलिडेशन का फेज है ये काफी टाइम से चल रहा है। पहले भी जो है वो कंसोलिडेशन हुए थे जब एचडीएफसी ने टॉरस और अलग अलग म्यूचुअल फंड्स को लिया था। तो जहां तक हम निवेशक की बात करें, रिटेल इन्वेस्टर की बात करते हैं, हम हमेशा सजेस्ट करते हैं कि जब आप अपना निवेश करते हैं आप टॉप के 10 फंड हाउसेस चूज करें और उनकी स्कीम्स में निवेश करें। जो वैरायटी की बात कर रहे हैं, जो आपके जो ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, जो आपको आपकी प्रोफाइल के साथ मैच करने होते हैं, वो सारे ऑप्शंस आपको आपके टॉप 10 कंपनीज के अंदर में मिल जाती हैं। सो ये एक एक सिचुएशन ऐसा होता है कि आपके पास कोई बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग रीजन होना चाहिए कि आप 10 टॉप कंपनीज को छोड़ के और दूसरी म्यूचुअल फंड्स में निवेश करें। जहां तक हम रेगुलेटरी इश्यूज की बात कर रहे हैं, सेबी ने जो रिक्वायरमेंट रखा है कि जो आपका नेटवर्थ होना चाहिए वो 50 करोड़ के आसपास होना चाहिए। तो ये सारी जो क्राइटेरियाज हैं आगे जाते हुए जो नॉन सीरियस प्लेयर्स हैं या जो छोटे प्लेयर्स हैं उन पे असर आने वाला है और ये हम मर्जर और कंसोलिडेशन आगे भी देखते रहेंगे। सो ब्रॉडली स्पीकिंग अगर हम इन्वेस्टर्स की बात कर रहे हैं तो इन्वेस्टर्स के लिए हमारी सलाह यही रहेगी कि आप टॉप 10 फंड हाउसेस चूज करें और उनमें से कोई भी स्कीम में चूज करके अपना निवेश शुरू कर दें।
हाँ, बिल्कुल सही कहा Harshvardhan आपने कि छोटी कंपनियों के लिए आगे आने वाले समय में काफी मुश्किलें हो सकती है। फरवरी में इस साल जो नई नोटिफिकेशन आई सेबी की और उसके वजह से ये कंसोलिडेशन हम देखने को मिला, लेकिन पहले भी हमने देखा है कि कई बार बड़ी कंपनियां छोटी कंपनियों को खरीदती हैं। लेकिन स्पेसिफिकली क्योंकि हम Mutual Fund इंडस्ट्री की बात कर रहे हैं, आपने जैसे बताया कि अगर कोई पहली बार निवेश कर रहा है, यानी कि जो न्यू इन्वेस्टर्स हैं, फ्रेश इन्वेस्टर्स हैं, अगर Mutual Fund का रुख कर रहे हैं तो उनका बिसाइड्स ये कि कंपनी कितने समय से कार्यरत है देश के अंदर, साथ में और क्या चीजें होनी चाहिए जब वो शॉर्टलिस्ट कर रहे हैं अपने फंड्स को।
देखिए पल्लवी, एक है कि आप फंड का परफॉर्मेंस भी देखते हैं तो उसके लिए आपके एक प्रेसिडेंस होना चाहिए। आपके पास कोई भी फंड अगर 5 साल के ऊपर परफॉर्म एग्जिस्टेंस में है तो आप उसका परफॉर्मेंस ट्रैक कर सकते हैं, उसके ऑब्जेक्टिव्स को ट्रैक कर सकते हैं, उनमें जो डेविएशंस हुए हैं वो ट्रैक कर सकते हैं। सो निवेशक को एक चीज देखना है कि आप अगर एक फंड हाउस में निवेश कर रहे हैं या कोई स्कीम में निवेश कर रहे हैं, एक है कि उसका कितना बड़ा, कितने सालों से वो एग्जिस्टेंस में है, दूसरा उसका कॉर्पस कितना है। अगर बहुत ही छोटा फंड है तो एक्सपेंस नॉर्मली ज्यादा होता है और अगर बहुत ज्यादा बड़ा है तो भी वो रिटर्न्स में असर आने लगता है। तो आपको ये देखना है कि उसका कॉर्पस एडिक्वेटली लार्ज है कि नहीं। 4000 करोड़ 5000 करोड़ के आसपास अगर होता है तो वो आइडियल फंड साइज होता है।
जी,
अगर 10,000 15,000 करोड़ अगर क्रॉस कर जाता है तो शायद वो बहुत बड़ा कॉर्पस कहते हैं जो एक पर्टिकुलर फंड के लिए होता है। तो ये जो बेसिक्स हैं, फिर आपको डेफिनेटली फंडामेंटल्स में जाना है कि उनके जो ऑब्जेक्टिव्स हैं, फंड के जो ऑब्जेक्टिव है वो कितना उस ऑब्जेक्टिव पे स्टिक किए हैं और कितना फॉलो किए हैं, और आपकी जो ऑब्जेक्टिव्स हैं, आपकी जो प्रोफाइलिंग है, जो आप चाहते हैं अपने Investment के साथ में, क्या वो फंड आपके जो स्कीम है वो आपके ऑब्जेक्टिव्स को मीट करता है। अगर ये सारी चीजें अपनी जगह पे होती हैं तब आप अपनी स्कीम का वो स्कीम में निवेश कर सकते हैं।
यानी एक तरह से क्लैरिटी होना बहुत जरूरी है। Harshvardhan, हमारे साथ अब जिमी पटेल जुड़ गए हैं, सीईओ क्वांटम एएमसी से। जिमी, बहुत बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में। और जैसे कुछ देर पहले Harshvardhan से हम चर्चा कर रहे थे, कंसोलिडेशन का एक फेज देखने को मिल रहा है और रिसेंटली भी कुछ डील्स हुई हैं इस स्पेस के अंदर, चाहे बिरला सन लाइफ की हम बात करें या फिर एचडीएफसी ने मॉर्गन स्टैनली के साथ जो करार किया। ओवरऑल आप इस कंसोलिडेशन को कैसे देख रहे हैं और आप खुद भी Mutual Fund इंडस्ट्री से रिलेटेड हैं डायरेक्टली, तो क्या आपको लगता है आने वाले समय में छोटी कंपनियां जो है उनके लिए फ्यूचर कैसा रहने वाला है?
पहले तो हमको ये देखना है कि जो भी कंसोलिडेशन हुआ है या जो भी 3-4 मर्जर्स हुए हैं वो ज़्यादा करके ओवरसीज एएमसीज के थे। पिछले अगर 20 साल में आप देखेंगे, except for 2 AMCs which were Indian, बाकी सब ओवरसीज एएमसीज ने ही एग्जिट किया है। सो एकदम सही नहीं कहा जा सकता है कि छोटी एएमसीज ने एग्जिट किया है। जो भी एग्जिट्स हुई है वो सब बड़ी एएमसीज ने की है या मीडियम साइज एएमसीज ने किया है। और ये जो मीडियम साइज या बड़ी एएमसीज ने जो एग्जिट किया है वो For various reasons, probably somebody is sitting in Hong Kong and Singapore, उसने उसके हिसाब से 5 साल हो गए, 10 साल हो गए and returns are not proper, वो हिसाब से एग्जिट किया है। But if you look at Indian AMC's environment, Indian AMC के एनवायरनमेंट में इवन छोटी से छोटी AMC भी अभी तक जट के इंडिया में है। एंड अगर आप इनोवेशन देखेंगे या नवीनता या क्लैरिटी, वो ज़्यादा करके सब छोटी AMCs ने आई है। तो अभी आज की तारीख में it's to
Harshvardhan, आपकी मैं जी right, मैं Harshvardhan आपसे क्विक व्यू लेना चाहती हूँ। परफॉर्मेंस की अगर बात करें, हमारी रिसर्च के थ्रू हमने कुछ टॉप 5 फंड्स अलग अलग कैटेगरी के निकाले हैं, top 5 balance funds, top 5 equity funds और भी जो डिफरेंट कैटेगरीज हैं। अगर पिछले 5 साल को अगर हम देखें, इक्विटी से अच्छा रिटर्न डेफिनेटली मिला है, लेकिन इक्विटी के अंदर भी अगर सब कैटेगरीज की बात करें, आपको एज एन एक्सपर्ट लगता है कहाँ क्या मिड कैप फंड्स ने ज्यादा बेहतर प्रदर्शन दिया है या अभी भी लार्ज कैप पर ही आपको बेट करना चाहिए, और फर्स्ट टाइम इन्वेस्टर्स के लिए सही चुनाव कैसे होगा फंड्स का?
मैं पल्लवी, ये क्वेश्चन को हम दो हिस्सों में कर देते हैं। पहला है कि अगर कोई नया निवेशक है तो वो कहाँ उसे इन्वेस्ट करना चाहिए। सो लॉजिकली यही है कि जब आप शुरू करते हैं तो आप एक स्टेबल पोर्टफोलियो अपना चाहेंगे इक्विटीज में। ये स्टेबिलिटी जो है वो आपको लार्ज कैप फंड से मिलेंगी। लार्ज कैप कंपनीज की जब हम बात करते हैं, इनका मार्केट कैपिटलाइजेशन जो होता है लगभग 10,000 करोड़ के ऊपर होता है। तो जब आप शुरू करते हैं आपको निवेश हमेशा लार्ज कैप फंड से शुरू करना चाहिए। और जैसे आप समझ आती है आपको मार्केट्स की फंक्शनिंग की, आप जैसे म्यूचुअल फंड्स क्या कर रहे हैं वो सब आप जब समझ जाते हैं तब आप ग्रेजुअली मिड कैप और स्मॉल कैप की तरफ अपना रुख कर सकते हैं। लेकिन शुरुआत आप लार्ज कैप से करिए और आगे जाते हुए पोर्टफोलियो एक्सटेंड करिए। जो दूसरा सवाल था कि एज ए कैटेगरी हम रिटर्न्स कहां पे अच्छा देख रहे हैं, तो ये बहुत ही ज्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। जैसे हम देखेंगे कि अभी लास्ट 1 ईयर का रिटर्न्स देखेंगे या 6 मंथ्स का रिटर्न देखेंगे तो मिड कैप फंड से ज्यादा बेटर रिटर्न्स दिया है, क्योंकि उसमें काफी तेजी आई है। जब से हमने ये इलेक्शंस का मैंडेट क्लियर देखा कि क्लियर मैंडेट्स आएंगे, तो जो मिड कैप की रैली हुई है वो लार्ज कैप में उतनी रैली नहीं हुई है। सो एक बोलना कि अगर लॉन्ग टर्म के लिए आपको करना है तो आपको लार्ज कैप या मिड कैप में करना चाहिए। कोई भी एक कैटेगरी चूज करना मुश्किल होगा। आप अपने ऑब्जेक्टिव्स के बेसिस पे करिए, अपने रिस्क प्रोफाइलिंग के हिसाब से आप निवेश करिए और एक पोर्टफोलियो का मिक्स बनाइए जिसमें लार्ज कैप और मिड कैप दोनों हैं। अब क्या रेशियो में होना चाहिए ये एक इंडिविजुअल पे डिपेंड करता है। अगर आप बहुत ज्यादा अग्रेसिव पोर्टफोलियो बनाना चाहते हैं आप मिड कैप में ज्यादा एक्सपोजर लेंगे। अगर आप मॉडरेट रिस्क लेना चाहते हैं लेकिन इक्विटी रिलेटेड इन्वेस्टमेंट्स होना चाहिए तो आप लार्ज कैप में ज्यादा करिए, थोड़ा आप मिड कैप में करिए।
जी,
तो इस प्रकार अपना पोर्टफोलियो कोई भी निवेशक बना सकता है।
तो अलग अलग निवेशक के लिए अलग लक्ष्य हो सकता है और उसी के हिसाब से आपको अपने म्यूचुअल फंड्स का चुनाव करना है। म्यूचुअल फंड्स पर चर्चा हमारी जारी है। फिलहाल एक ब्रेक के लिए रुक रहे हैं। जिमी पटेल भी हमारे साथ हैं क्वांटम AMC से, उनका भी नजरिया लेंगे इंडस्ट्री स्पेसिफिक, और साथ ही हमारे आज के एक्सपर्ट Harshvardhan भी हैं। चल लौट के आते हैं।
Welcome back. आप देख रहे हैं मनी गुरु में हमारी खास पेशकश म्यूचुअल फंड्स पर चर्चा हो रही है और आपके निवेश पर राय देने के लिए हमारे साथ दो एक्सपर्ट्स हैं, जिमी पटेल जो क्वांटम एएमसी से और साथ ही Harshvardhan Roongta, Roongta Securities के सीएफपी। जैसे कि हम चर्चा कर रहे थे कंसोलिडेशन की, अब बात करते हैं मौजूदा जो निवेशक है उनकी। जिमी, पहले आपके पास आना चाहती हूँ, क्या ये सही समय है रिडीम करने का? जो यूनिट्स अगर आपने 3-4 साल से अगर आप इक्विटी में निवेशित हैं, इसके अलावा भी और जो कैटेगरीज हैं, आप एज एन इन्वेस्टर कैसे सलाह देंगे कि रिडीम करने का क्या ये सही समय है या फिर बाजार की तेजी को ना देखते हुए थोड़ा पेशेंस बनाकर फिर आगे बढ़ना चाहिए?
पहले तो Mutual Fund और इक्विटी इन्वेस्टमेंट्स में थोड़ा डिफरेंसेस है। आप Mutual Fund और इक्विटी में समानता ना करें। इन्वेस्टर अगर इन्वेस्ट करता है Mutual Fund में तो उसका एक ऑब्जेक्टिव रहता है। अगर वो ऑब्जेक्टिव मीट हो जाता है then redeem कर लेने का, पर अगर ऑब्जेक्टिव मीट नहीं होता है and the investor has the appetite तो he should stay put in the system. क्योंकि अगर समझो कि आज रिडीम किया, then what is the alternative available to that investor? Investor will again enter the market, mutual fund enter करेगा या इक्विटी एंटर करेगा, एंड then do what? तो रिडेम्पशन मार्केट डिपेंडेंसी पे नहीं होना चाहिए। Redemption should be linked with whether objective investor का मीट हुआ कि नहीं हुआ। अगर ऑब्जेक्टिव मीट हो गया, उसको पैसे की जरूरत है तो रिडीम करना चाहिए, अदरवाइज Mutual Fund में इन्वेस्ट करते रहना चाहिए।
हर्षवर्धन, आपकी क्या राय है? कुछ देर पहले ब्रेक पर जाने से पहले भी ये सवाल मैंने आपसे किया था रिडेम्पशन को लेकर, जिमी भी आपके थॉट्स को सेकंड करते हैं, लेकिन क्या अगर ये स्ट्रैटेजी निकाली जाए कि अगर थोड़ा सा मुनाफा आपको मिला है, क्या पार्शली अपने यूनिट्स बेचें और उसको री इन्वेस्ट करना, ये कहां तक सही होगा?
नहीं पल्लवी, देखिए, अगर जो आपका Investment का ऑब्जेक्टिव था, हम एग्जाम्पल लेते हैं, अगर 4 या 5 साल पहले किसी ने एसआईपी शुरू की थी अपने इक्विटी फंड्स में। Now equity funds में आप क्यों निवेश करते हैं? क्योंकि आपको मार्केट का रुख मालूम नहीं होता है, किस तरफ मार्केट जाने वाला है, आपको ये भी नहीं मालूम होता है और आप ये कोशिश नहीं करना चाहते कि आप मार्केट को टाइम करें। सो अगर आपने अक्यूमुलेट किया है अपने यूनिट्स लास्ट 4 और 5 इयर्स में, जब मार्केट एकदम सबड्यूड था, आप समझिए 4 या 5% रिटर्न, एवरेज रिटर्न 5 साल का मिला है, तो आपने वो पूरे पीरियड में आपने अपने यूनिट्स एवरेज करके इकट्ठे किए हैं। अब जब मार्केट चला है, आप वो पूरे यूनिट्स में आप कमा रहे हैं, आपको प्रॉफिट हो रही है। अब जैसे जिमी जी ने भी कहा कि अगर आपको जरूरत नहीं है पैसों की तो आप अब उसे रिडीम क्यों करेंगे? आपका पर्पस ही ये था कि अभी जब चढ़ रहा है मार्केट तो भी आप निवेश करते रहेंगे। कोई भी निवेशक को ये नहीं मालूम होता है कि ये टॉप है, आज का ये हाई कर चुका है कि आगे मार्केट और भी ऊंचा जाएगा।
तो आपका अगर ऑब्जेक्टिव आपका अभी भी 5 या 10 साल आगे है तो आप डेफिनेटली आप रिडीम नहीं करेंगे, आप equity as an asset class में बने रहेंगे। अगर आपके ऑब्जेक्टिव्स मीट हो चुके हैं या आपके 1 या 2 साल बाद आपका जो इक्विटी के पैसे निकालने हैं, जो आपका गोल्स हैं, वो अगर आते हैं, तब आप सोच सकते हैं कि थोड़ा मुनाफा वसूली कर लें, उसमें से पैसे निकाल लें। लेकिन अगर कोई भी ऑब्जेक्टिव आपका 5 साल अवे है आज की तारीख में भी, तो डेफिनेटली आपको एसेट एलोकेशन से टिंकरिंग नहीं करना चाहिए और उसे बने रहने चाहिए। और फिर आप जाके कोई भी डिसीजन है वो जब आपके गोल के पास होता है उसके 1 या 2 साल पहले आप लें।
चलिए, तो यानी कि आपका जो क्लैरिटी, जो गोल है उसकी क्लैरिटी होना बहुत जरूरी है। टॉप 5 फंड्स अलग अलग कैटेगरीज के हमने अभी तक आपको बताए हैं। फिलहाल एक ब्रेक के लिए रुकते हैं। आप भी अपने सवाल भेज सकते हैं मनी गुरु में moneyguru@zeenetwork.com पर, या फिर अपना सवाल SMS के जरिए भी हम तक पहुंचा सकते हैं। हमारा आज का कोड है सेव। सेव लिखिए, आगे स्पेस देकर अपना नाम, अपना सवाल उसे 57575 पर भेज दें। दोनों एक्सपर्ट से हम बातचीत चर्चा जारी रखेंगे। जल्द लौट के आते हैं। Welcome back, आप देख रहे हैं मनी गुरु और अब वक्त हुआ है आपके सवाल जवाब को शामिल करने का। हमारे साथ दोनों एक्सपर्ट्स है आपके सवालों पर हल करने के लिए। अब हमारे साथ पहले दर्शक है अनिक डे पुणे से। नमस्कार, गुड इवनिंग अनिक। बताइए, आपने पूरा पोर्टफोलियो हमारे साथ शेयर किया था, ये बताइए कि आपने कब से शुरुआत की है और कितने समय के लिए आप बने रहना चाहते हैं?
नमस्कार। आप Mutual Fund के बारे में पूछ रहे हैं क्या?
जी सर, बताइए।
हाँ, मैंने अभी ये जस्ट 3 महीने हुआ है चालू किया है, जनवरी से चालू किया है।
ओके,
ये मेरा लॉन्ग टर्म के लिए, you can say it's like a what should I say, ये
for retirement I think आप रिटायरमेंट के लिए कॉर्पस जमा करना चाहते हैं।
सॉरी रिटायर, हाँ, रिटायरमेंट के लिए।
पर आपने मेल में कुछ मेंशन किया था कि कुछ आप इमीडिएट भी आपका गोल है नेक्स्ट 2 इयर्स का, शॉर्ट टर्म के लिए,
हाँ, एक 2 लाख, हाँ 2 लाख का एक है।
उसका क्या पर्पस है? 2 लाख रुपए किस मकसद से आप जुटाना चाह रहे हैं?
हम शादी के लिए।
चलिए, पहले तो बहुत बहुत आपको कंग्रेचुलेशंस अगर प्लान कर रहे हैं शादी का। और साथ ही आपका पोर्टफोलियो हम देख पा रहे हैं, आपने 4 फंड्स बताए हैं जिसमें 1000 रुपए की SIP आपकी जा रही है। Harshvardhan, पहले आपके पास आऊंगी, इनके अगर फंड्स का चुनाव देके सिलेक्शन की बात करें उस पर आपका कमेंट क्या होगा और अब इनको जो इमीडिएट गोल्स हैं उसके लिए कैसे प्लान करना होगा, क्योंकि राशि थोड़ी कम यहाँ पर लग रही है, आपकी क्या राय है?
वेल अनिक, आपके जो पोर्टफोलियो है अगर हम ब्रॉडली देखें तो वो फाइन है, लेकिन क्योंकि it's only been 3 months, आप उसमें अगर चेंजेस करते हैं, थोड़े चेंजेस हैं, तो वो आपके लिए फायदेमंद होगा। आप कोटक अपॉर्चुनिटीज फंड बंद करके आपके पास ग्लोबल SBI global fund है ऑलरेडी आपके पोर्टफोलियो में, तो कोटक अपॉर्चुनिटीज फंड बंद करिए, वो 1000 रुपए आप SBI magnum की ग्लोबल फंड में ही इंक्रीज कर दीजिए। आपके Axis equity and ICICI focus blue chip fund, इन दोनों के जो ऑब्जेक्टिव्स हैं वो ब्रॉडली सेम है, लेकिन दोनों स्कीम्स बहुत अच्छी है, तो आप दोनों कंटिन्यू कर सकते हैं और उसमें बने रह सकते हैं। आपने जो कहा कि आपका जो शॉर्ट टर्म गोल है 2 या 2 लाख रुपए के आसपास 2 साल बाद चाहिए, ये 4000 रुपए से जो आप निवेश कर रहे हैं इससे आपका पोर्टफोलियो बनेगा नहीं। आप 2 लाख इकट्ठा इस पर्टिकुलर Investment से नहीं कर पाएंगे। आपको कोई और विकल्प देखना होगा जो आप अपनी रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल कर सकें। ये जो फंड्स हैं वो आप अपने रिटायरमेंट के लिए ईयर मार्क कर सकते हैं, क्योंकि उसमें वक्त है। 2 साल में आप इक्विटी में निवेश करते हैं तो थोड़ा रिस्की ज्यादा हो जाता है। तो आप ये वाले जो फंड्स हैं वो रिटायरमेंट के लिए एलोकेट करके रखें, और जो 2 या 3 साल बाद जो आपको रिक्वायरमेंट है वो चीज, वो शादी के लिए जो पैसे बनाने हैं आपको, उसके लिए कोई और कोशिश देखिए कि आपको अगर कोई एसेट बेच के होता है या कोई दूसरे आपके इन्वेस्टमेंट्स हों, वो अगर आप बेच के अपना फंडिंग कर सकें।
जी, यानी इमीडिएट गोल्स के लिए इक्विटी सही चुनाव नहीं होगा, कोई और तरीके से आपको अपने फंड्स यहाँ पर शामिल करने होंगे। फिलहाल आपके लिए जो पोर्टफोलियो हो सकता है वो हमारे एक्सपर्ट ने बताया है। जिमी, जैसे कि हम म्यूचुअल फंड्स पर आज हमने चर्चा की, जाते जाते आप हमारे निवेशकों से और साथ ही जो हमारे दर्शक हैं उनसे क्या कहना चाहेंगे? SIP क्या बेस्ट रूट है या फिर लमसम इन्वेस्टमेंट्स को लेकर भी कोई खास रणनीति होनी चाहिए?
एवरीथिंग डिपेंड्स, इन्वेस्टर का कैपेसिटी क्या है, उसका रिस्क प्रोफाइलिंग क्या है। Every day is the best time to enter the market. ऐसा नहीं है कि लमसम इन्वेस्ट करो या SIP invest करो।
जी,
अगर कैपेसिटी है लमसम इन्वेस्ट करने की तो लमसम इन्वेस्ट कीजिए। अगर कैपेसिटी नहीं है, over a period of time आपको इन्वेस्ट करके एक पोर्टफोलियो बनाना है तो SIP में इन्वेस्ट कीजिए। And historically we have seen that SIP में इन्वेस्ट करने से बेनिफिट्स are there, because SIP में इन्वेस्ट करने से there is
और इन्फ्लेशन भी साथ ही बीट कर पाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया जिमी आपका और Harshvardhan आपका भी अपना कीमती समय हमारे साथ बिताने के लिए। और फिलहाल आप अपने दर्शकों को बता दें कि आज हमने सेविंग्स पर चर्चा की, लेकिन अगले मंडे जब हम लौटेंगे तो आप टैक्स से जुड़े हुए सवाल भी भेज सकते हैं। ट्यूसडे का दिन रहता है लोन्स के नाम, यानी लोन से जुड़े हुए सवालों को शामिल किया जाएगा। बुधवार को Insurance और थर्सडे को प्रॉपर्टी पर हम चर्चा करेंगे। साथ ही हर शुक्रवार हमारी खास पेशकश विमेन स्पेशल देखना ना भूलें। आप भी अपने सवाल भेज सकते हैं मनी गुरु में। हमारा ईमेल आईडी नोट करें moneyguru@zeenetwork.com या फिर SMS करिए हमें, सेव लिखिए, स्पेस दीजिए और अपना नाम अपने सवाल के साथ भेज दीजिए 57575 पर। फिलहाल मनी गुरु से इतना ही। आप देखते रहिए जी बिजनेस। नमस्कार।